दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के कुछ एडवांस फीचर्स के बारे में, जिसका नाम है Pivot Chart. तो दोस्तों Pivot Chart के थ्रू हम हमारे कंपनी के डाटा को, बड़े से बड़े डाटा को भी हम शॉर्ट कर सकते हैं। कंपैरिजन करके हम ग्राफ के थ्रू, चार्ट के थ्रू उस सारे डाटा को क्लियर करके देख सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के इंसर्ट के टैब मेन्यू में आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर Pivot Chart के बारे में। तो दोस्तों पाइवट टेबल और Pivot Chart ये दोनों ही माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के एक एडवांस एक्सेल की कैटेगरी में आते हैं। तो दोस्तों ये पाइवट टेबल अगर आपने अच्छी तरीके से समझा हुआ है तो आपको Pivot Chart समझने में कोई ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपको पाइवट टेबल को समझना भी पाइवट टेबल किस तरीके से काम करते हैं तो इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया है और उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है और ऊपर आपको आई बटन पर भी इस पाइवट टेबल का वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो आप इस वीडियो को भी एक बार जरूर देखिएगा ताकि आपको Pivot Chart की वीडियो को समझने में कोई ज्यादा प्रॉब्लम ना हो। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही एक इंटरेस्टिंग रहने वाली है, बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक कंप्लीट देखिएगा, कोई भी स्टेप आप इस वीडियो का स्किप मत कीजिएगा। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना ताकि आने वाली हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले हम इस रिकॉर्ड को समझेंगे भी हम जो Pivot Chart बनाएंगे वो कौन से रिकॉर्ड का बनाएंगे और उस रिकॉर्ड में हमने क्या कुछ पहले से तैयार करके रखा हुआ है। तो सबसे पहले हम उसको देखते हैं। तो दोस्तों मैंने एक बार एक सिंपल छोटा सा रिकॉर्ड यहाँ पर लिया हुआ है। अब मैंने कुछ सेल्समैन यहाँ पे मैंने लिए हुए हैं और उनके डिपार्टमेंट भी मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं और उन्होंने 2019 में कितनी सेल करी थी और 2020 में सेल कितनी करी है, टोटल टर्नओवर उन्होंने कितना कर दिया, कितना लास्ट ईयर से किसका कितना ज्यादा है किसका कम है, और जो अलग अलग डिपार्टमेंट वाइज जो हमारी टर्नओवर है उसको सारे के डाटा को हम एक सिंक्रोनाइज करेंगे, यानी कि डाटा को एक मर्ज करेंगे एक ग्राफ के थ्रू। तो दोस्तों आप देख रहे हो यहाँ पे मैंने सेल्समैन लिया है, उनका डिपार्टमेंट है, उनकी 2019 की सेल है, 2020 की सेल है और ये टोटल टर्नओवर उनकी है। तो इसको अगर हम Pivot Chart के थ्रू अगर देखेंगे तो हमारा रिकॉर्ड किस तरीके से देखने को मिलेगा। दोस्तों मैंने एक छोटा सा रिकॉर्ड इसलिए लिया है ताकि अगर हम इस टेबल पर भी आकर देखेंगे तो हमें इजीली पता चल जाएगा अभी Pivot Chart का जो फिल्टर लगते हैं वहां पर उसको किस तरीके से डाटा को शॉर्ट किया जाता है। तो दोस्तों इसके लिए आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑप्स के यहाँ पर इस एक्सेल के इंसर्ट टैब पे जाना है। इंसर्ट टैब पे जाने के बाद आपको ये ऑप्शन देखने को मिला कि यहाँ पे पाइवट टेबल का, आपको पाइवट टेबल के इस ड्रॉप डाउन पर क्लिक करना है और उसके बाद में आपको ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर Pivot Chart का। तो Pivot Chart हम ओपन करेंगे।
तो दोस्तों जैसे हम Pivot Chart ओपन करेंगे तो यहाँ पर हमारी से एक टेबल की रेंज पूछेगा भी आप कौन से के कहाँ तक के डाटा को आप चार्ट के थ्रू देखना चाहते हो। तो हमें यहाँ पर टोटल सारा रिकॉर्ड हम सेलेक्ट कर लेते हैं। ये मैंने पूरा रिकॉर्ड सेलेक्ट कर दिया, तो इसकी रेंज यहाँ पर आ गई है। दोस्तों आपको एक बात का ध्यान रखना है, आपको ऊपर अपनी हेडिंग ये जरूर देनी है, जैसे कि सेल्समैन है, डिपार्टमेंट है, सेल 2019-20 से टोटल टर्नओवर वगैरह। आप अपनी स्टॉक आइटम भी ले सकते हैं, क्वांटिटी भी ले सकते हैं, तो कुछ भी आप डिटेल ले सकते हैं उसको डाटा को शॉर्ट करने के लिए। और उसके बाद में ऑप्शन हमें देखने को मिलेगा यहाँ पर भी आप जो Pivot Chart जो बना रहे हो आपको नई वर्कशीट पे तैयार करना है या फिर एग्जिस्टिंग वर्कशीट पे, यानी कि जो अभी प्रेजेंट टाइम में ओपन है उसी पे आपको रिकॉर्ड तैयार करना है। तो अभी आप देख रहे हो हमारे पास अभी प्रेजेंट टाइम में एक ही सीट ओपन है, एक ही सीट क्रिएट की हुई है। तो जैसे हम न्यू पे क्लिक करेंगे तो एक सीट ऑटोमेटिक यहाँ पर क्रिएट हो जाएगी। तो मैं इसको न्यू पे करके और ओके करता हूँ। तो आप देख रहे हो यहाँ पे सीट थ्री ऑटोमेटिक यहाँ पे क्रिएट होगी। अब एक नंबर जो सीट है इसके अंदर हमारा मेन रिकॉर्ड है और इस तीन नंबर सीट में हम इसको चार्ट के थ्रू समझेंगे। तो जैसे हम न्यू पे आएंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर हमारे पास ये पाइवट टेबल टू आ जाएगा, यहाँ पर हमें चार्ट का ऑप्शन दिखेगा और यहाँ पर ये सारी पाइवट टेबल की फील्ड लिस्ट आ जाएगी जिसको हमें यहाँ पर शॉर्टिंग करनी है, फिल्टराइजेशन करना है। तो किस तरीके से करेंगे? तो दोस्तों अब आपके पास काफी सारे क्वेश्चन हो सकते हैं भी आप हमें ये बताइए भी आपके डिपार्टमेंट वाइज सेल टोटल कितनी हुई है। डिपार्टमेंट वाइज का मतलब भी अगर आपको ये देखना हो भी आपने इलेक्ट्रिकल का सामान कितना बेच दिया, गारमेंट का कितना बेच दिया या फिर मोबाइल का कितना बेच दिया, क्योंकि तीन ही डिपार्टमेंट हमारे पास यहाँ पर है। तो अगर आपसे ये बात पूछे डिपार्टमेंट वाइज सेल, तो आप सिंपल इसमें से क्या करोगे, डिपार्टमेंट पे क्लिक कर दोगे। जैसे हम इस डिपार्टमेंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास यहाँ पे तीनों डिपार्टमेंट के नाम ओपन हो जाएंगे। अब रही बात भी डिपार्टमेंट में आपकी सेल कितनी हुई है। अब सेल अगर दोनों बातें पूछी जाए भी 2019 में कितनी थी और 2020 में कितनी थी, तो आपको इन दोनों पे टिक करना पड़ेगा, 2019 पे भी और 2020 पर भी। अगर आपसे एक पूछा जाए भी ओनली 2020 की सेल देखनी है तो आपको केवल 2020 पर टिक करना है। तो जैसे आप 2020 पे टिक करोगे तो आपके सामने ये टोटल सेल निकल के यहाँ पर आ जाएगी। इलेक्ट्रॉनिक्स की जो सेल है वो पिचासी हजार तीन सौ सत्तावन रुपए की है, गारमेंट्स की सेल आपकी छिहत्तर हजार नौ सौ चार रुपए की है और मोबाइल की पिचासी हजार आठ सौ बयासी रुपए की है। तो ये आपकी सेल है और इसको यहाँ पर जो प्रेजेंट किया है ग्राफ के थ्रू, तो ग्राफ के थ्रू आप यहाँ पर देख रहे हो भी ये जो आपको कॉलम दिख रहे हैं ये आपके एवरेजली आपको दिख रहे हैं। यहाँ पर इसका टोटल ग्राफ आपका बना हुआ है, ये इलेक्ट्रॉनिक्स का कॉलम है, उसके बाद में ये गारमेंट्स का है और यहाँ पर ये मोबाइल का है। तो अगर आप ये चाहते हो भी ये जो टर्नओवर है ये इनके ग्राफ के ऊपर की साइड में भी दिखे तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर एक इस पर आप क्लिक करेगा तो ये डिजाइन का ऑप्शन भी आ जाएगा।
तो ये डिजाइन का जो टैब मेन्यू आपको दिखेगा, उसके बाद में आपको ये तो है बिल्कुल सिंपल लेआउट वन। अगर आप लेआउट टू पर यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आप देख रहे हो यहाँ पे इनकी जो टर्नओवर है वो इसके कॉलम के ऊपर भी शो होएगी। अब आपको यहाँ पर भी शो हो रही है, ये देख रहे हो आप दोनों साइड में, यहाँ पर भी आपको शो हो रही है और उसके बाद में यहाँ पर भी इसकी शो हो रही है। और ये इलेक्ट्रॉनिक्स का इसका जो डिपार्टमेंट है वो इनके नाम भी आपको नीचे शो होंगे। उसके बाद में रही बात, अगर आपको 2019 की भी सेल साथ में सेल करनी है तो 2019 पे आप क्लिक कीजिए तो 2019 की सेल भी आपको यहाँ पर दिखेगी। अब 2019 पे क्लिक किया तो इसका जो ग्राफ है वो अलग अलग दो कलर में हो गया। तो अब ये जो अलग अलग कलर है तो अगर आपको देखना हो तो यहाँ पर आपको पता चल जाएगा कि ये वाला जो कलर है ये 2020 की सेल को इंडिकेट कर रहा है और ये वाला जो कलर है ये आपके 2019 की सेल को इंडिकेट कर रहा है। तो यहाँ पर आपको ये सारी वैल्यू पता चल जाएगी। अब उसके बाद में केवल आपको ये बात देखनी हो कि हमें केवल गारमेंट की सेल देखनी है 2019 के, 2020 की और 2019 की। तो दोस्तों अब एक बार देख रहे हो यहाँ पर जो सेल आ रही है वो 2020 की पहले आ रही है और 2019 की बाद में आ रही है। अगर आप 2019 की सेल को पहले लेके आना चाहते हो, 2020 की सेल को आप बाद में दिखाना चाहते हो, तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। अभी आप देख रहे हो 2020 वाली सेल पहले है, 2019 की सेल इस वैल्यू में आ रही है। तो आपको डायरेक्ट इसको ड्रैग करके आप 2020 को नीचे ले आओ, 2019 को ऊपर कर दोगे तो आप यहाँ देख रहे हो 2019 की सेल अब पहले शो हो गई है और 2020 की जो सेल है वो बाद में शो हो गई है। तो इसको भी आप चेंज कर सकते हो। अब बात आती है भी हमें केवल गारमेंट्स की सेल देखनी है, तो यहाँ पर आपको एक फिल्टर का ऑप्शन मिल जाएगा। अभी यहाँ पर आपको डिपार्टमेंट शो हो रहा है तो आप डिपार्टमेंट पे क्लिक कीजिएगा और उसके बाद में आपको केवल एक देखने सेलेक्ट ऑल कर दीजिए, गारमेंट पे आप क्लिक कर दीजिए, बाकी इलेक्ट्रॉनिक्स और मोबाइल को अनटिक कर दीजिए, ओके कर दीजिए। तो केवल आप देख रहे हो यहाँ पर आपके सामने गारमेंट्स की सेल है जो ओपन हो जाएगी। अब आपसे ये बात पूछा जाए भी आप हमें सेल्समैन वाइज रिपोर्ट बताइए भी किसने सेल्समैन ने सबसे ज्यादा जो टर्नओवर करी है, तो आपको करना क्या है, इस सेल्समैन पर भी क्लिक करना है। तो आप जैसे सेल्समैन पर क्लिक करोगे और डिपार्टमेंट में आप वापस सेलेक्ट ऑल कर दो, तो आप देख रहे हो अब यहाँ पर सेल्समैन के नाम भी आ गए। अब कौन सा एम्प्लॉय है जो कौन सी डिपार्टमेंट में काम करता है वो भी यहाँ पर दिख रहा है। जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स है, अब इलेक्ट्रॉनिक्स में कमल सिंह भी काम करता है, राजू भी काम करता है, राम कुमार भी है और सुरेंद्र कुमार भी है। इसी तरीके से गारमेंट में सुमित कुमार है और विवेक है, मोबाइल में अजय कुमार है, प्रवीण है और शिव है। और इनकी सभी की कैटेगरी आपको यहाँ पर भी मिलेगी जो इन्होंने टर्नओवर करी है 2019 की और 2020 की। यानी कि कमल सिंह ने सत्ताईस हजार दो सौ रुपए की 2019 में सेल करी है और पच्चीस हजार छह सौ साठ रुपए की 2020 में सेल करी है। तो अब यहाँ पर देख रहे हो अब ये जो चार्ट है ये काफी ज्यादा हैवी बन गया, तो इस चार्ट को हम थोड़ा सा शॉर्ट कर लेंगे। तो हम इसमें से यहाँ से इसकी जो टर्नओवर है इसको हम यहाँ से इसको अलग वैल्यू शो करेंगे और इसका जो चार्ट का जो डिजाइन है वो इसको बिल्कुल हम सिंपल कर देंगे। हम यहाँ से इसका चेंज भी कर सकते हैं। चार्ट अगर आप अलग डिजाइन में देखना चाहो तो चार्ट टाइप पे आप क्लिक कर सकते हो, या आप इस पर राइट क्लिक करोगे तो भी आप चेंज चार्ट टाइप सेलेक्ट कर सकते हो। अब इसके अंदर कौन सा कॉलम वाइज लेना है, आपको लाइन वाइज लेना है, आपको पाई चार्ट लेना है, बार चार्ट में दिखाना है, तो काफी सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। तो मैं कॉलम ले रहा हूँ, सिंपल ले रहा हूँ। और उसके बाद में अब यहाँ पर आप देख रहे हो इनकी जो कैटेगरी है, आप देख रहे हो अभी यहाँ पर ये कॉलम अलग अलग बन गए। इलेक्ट्रॉनिक्स है तो इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर ये कमल की सेल है। अब कमल की सेल में अब यहाँ पर दोनों आपको अलग अलग ग्राफ शो हो रहे हैं। अब राजू है तो राजू का भी आपको अलग इंडिकेट शो होगा इसके कॉलम के थ्रू, रामकुमार का अलग शो होगा। तो अब ये सारी वैल्यू आपको ग्राफ के थ्रू भी शो होगी और यहाँ पर आप अलग से इसका फिल्टर भी कर सकते हो। तो अगर आपको अलग अलग डिपार्टमेंट वाइज या आपको केवल दो एम्प्लॉय की कंपैरिजन करना है, अब मान लीजिए आपके पास इलेक्ट्रॉनिक्स का कैटेगरी है, डिपार्टमेंट है, आप इलेक्ट्रिक में केवल कमल सिंह और राजू को कंपैरिजन करना चाहते हो कि इन दोनों में सेल किसकी ज्यादा है, किसकी कम है, किसकी ज्यादा है, तो आप यहाँ पर इन पे सेल्समैन पर फिल्टर लगा सकते हो। सेलेक्ट ऑल को हटा दीजिए। अब आपको एक तो कमल सिंह को रखना है और दूसरा आपको राजू को रखना है, इन दो को रखना है, दोनों को सेलेक्ट कीजिए, ओके कीजिए। आप इन दोनों का एक कंपैरिजन करोगे तो इन केवल आपको कमल सिंह और राजू का रिकॉर्ड यहाँ पर शो होगा। अब यहाँ पर देख रहे हो भी राजू की जो टर्नओवर है, आप देख रहे हो ये जो इंडिकेट आ रहा है ये 2020 का आ रहा है और ये 2019 का है। तो अब 2000 की उसको भी अगर आप पहले ज़्यादा करना चाहते हो तो आप 2020 को वापस नीचे कीजिए, 2019 को ऊपर कर दीजिए, ताकि सही प्रॉपरली वे में चले काम। अब ये 2019 की जो सेल है वो ज़्यादा थी और 2020 की सेल कम हुई है। और इस तरीके से अगर आप इनकी देखें राजू की, तो राजू की भी 2019 में जो टर्नओवर थी वो ज़्यादा थी और 2020 में कम है। अगर बात करें दोनों की तो दोनों की कंडीशन में राजू की जो टर्नओवर है वो कमल सिंह से ज़्यादा की रही है। तो इस तरीके से आप यहाँ से भी इसको कंपैरिजन चेक करके देख सकते हो, इसकी जो वैल्यू है टोटल सारी भी इसके अंदर कमल सिंह की जो सेल है वो टोटल 2019 में 27,200 की है और राजू की रही है 33,811 रुपए की। और यहाँ पर कमल सिंह की पच्चीस हजार छह सौ साठ है और इकतीस हजार, यानी कि दोनों कंडीशन में वैसे तो आपको यहीं से कंपैरिजन हो जाएगा, बाकी आप ग्राफ के चार्ट के थ्रू देखो तो यहाँ पे और ज्यादा आपको इजी हो जाएगा। अगर आप टोटल टर्नओवर देखना चाहते हो तो आप टोटल टर्नओवर को भी यहाँ पर टिक मार्क कीजिए, तो टोटल टर्नओवर को मैं देखोगे और सारा फिल्टर आप वापस आप ऑन कर लीजिए, सेलेक्ट ऑल कर लीजिए, आप यहाँ से ओके कीजिए। और उसके बाद में आप इस चार्ट को थोड़ा सा यहाँ से हम बड़ा भी कर सकते हैं और इसको जैसे हम यहाँ से इसको बड़ा करेंगे तो डाटा थोड़ा हमारा और ज़्यादा खुल के आ जाएगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर टोटल टर्नओवर भी इनकी देख सकते हो और टोटल टर्नओवर में आपको सारा का सारा रिकॉर्ड यहाँ पर आपको यहाँ से भी देखने को मिलेगा। भी सबसे ज़्यादा टर्नओवर टोटल दोनों सालों की मिलाएं 2019 और 20 की, तो आपका रिपोर्ट यहाँ पर शो होगा। तो इस तरीके से हम इसको चाहें वैसे इसको फिल्टर कर सकते हैं इस रिकॉर्ड को। अगर आप सेल्समैन को यहाँ पर फिल्टर के थ्रू देखना चाहते हो तो यहाँ पे इसको हटा दो और इसको आप इसके रिपोर्ट फिल्टर में हम लेके आ जाएंगे। तो आप सेल्समैन का जो रिकॉर्ड है वो सारा यहाँ मिलेगा। अगर आप केवल राजू का रिकॉर्ड देखना है, राजू पे क्लिक कीजिए तो केवल ये राजू का रिकॉर्ड आपको देखने को मिलेगा और साथ में इसका डिपार्टमेंट क्या है वो भी आ जाएगा और इसने 2019 की टर्नओवर, 2020 की टर्नओवर, और ये भी आपको इसमें चार्ट के थ्रू भी देखने को मिलेगा। इसको भी हम थोड़ा सा शॉर्ट कर देते हैं, इसको हम इधर थोड़ा कर देंगे ताकि प्रॉपरली ये दिखे। तो अब देख रहे हो अभी इसमें जो कलर जो होंगे वो सारे आपको यहाँ दिखेंगे। ये वाला जो कलर है अब ये टोटल टर्नओवर को इंडिकेट कर रहा है, ये जो कलर है ये 2020 के टर्नओवर को इंडिकेट कर रहा है और ये वाला जो कलर है 2019 के टर्नओवर को मतलब इंडिकेट कर रहा है। तो इस तरीके से हम इसका ग्राफ के थ्रू रिकॉर्ड देख सकते हैं। ऑल सभी का देखना तो हम ऑल पे वापस क्लिक करेंगे और सारा का सारा रिकॉर्ड हमारे पास आ जाएगा। तो इस तरीके से ये हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स में इतना सेल है, गारमेंट्स की इतनी टोटल सेल है। तो अगर हम टोटल टर्नओवर को हटाने तो टोटल टर्नओवर को यहाँ से हटा सकते हैं, तो केवल 2019-20 की सेल आएगी। और अगर हम डिपार्टमेंट अगर हटा दें तो यहाँ पर आपको इतना ही दिखेगा कि आपकी 2019 में टोटल सेल कितनी थी और 2020 में सेल कितनी थी। यहाँ पर अब किसी का नाम नहीं आ रहा, केवल टोटल टर्नओवर को ही इंडिकेट यहाँ पर किया जा रहा है। और उसकी जो वैल्यू, अगर आप वैल्यू उसके ऊपर दिखाना चाहते हो, डिजाइन में आइए और लेआउट 2 को सिलेक्ट कीजिए, तो आपको यहाँ से पता चलेगा भी 2000 जो 19 में आपकी जो सेल थी वो टोटल भी ये थी सताईस लाख दो लाख सत्तर हजार एक सौ छह रुपये की, और यहाँ पर ये थी दो लाख अड़तालीस हजार एक सौ तिरालीस रुपये की। तो इस तरीके से ग्राफ को भी आप कंपैरिजन कर सकते हो। अलग अलग टाइप के ग्राफ आपको मिलेंगे यहाँ से, काफ़ी सारे डिजाइनिंग आपको मिल जाएगी, कलर वे भी आपको अलग अलग यहाँ से मिल जाएंगे। तो डॉक्टर इसलिए हम Pivot Chart का जो यूज है वो हमारे डाटा को शॉर्ट करने के लिए यूज करते हैं, और जो पाइवट टेबल का जो यूज हम करते हैं उसी का भी काम यही होता है भी हमारे जो बड़े डाटा है उसको सिंक्रोनाइज करने के लिए, उसको भी डाटा शॉर्टिंग करने के लिए। बस दोनों में फर्क इतना ही है भी चार्ट के थ्रू हम जो हमारा ग्राफ है वो सारा चार्ट के थ्रू दिखता है, और इसके अंदर जो हमारा रिकॉर्ड है इंसर्ट में पाइवट हम टेबल पर जाएंगे तो इसमें जो रिकॉर्ड हमारा रहेगा वो पाइवट टेबल के थ्रू रिकॉर्ड शो होता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर देना, और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज वो भी कर लेना, ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।